लुकर सब्सक्राइब नेटां अमनेयों सब्सक्राइब करना मेरी वाइब सब्सक्राइब या फाइम मैन हो या वाच मैन हो एक बार कंपनी का गंटा बच गया तो आपन किसी मैन को नहीं पचानता है समझा परवर्दिगार करें तुम्हारा भी सत्ता नाज हो जाए तुमको मांगने का इस्टाइल नहीं आता है अरे बेटा जब मैं इस कंपनी में है न तो तुम्हारे साइस का था थीज वरस काम करते करते घिस घिस के इतना रह गया हो जब बेटा तुम तीज वरस तक काम करोगे न तो मुझसे भी छोटे हो जाओगे और मुझको इस्टाइस ही करें हो गफूर भाई आप उनका तो आपना अपना घरीबी का लेवल माते पर लगा करके मजबूरी का पोस्टर थोब्ले पर चिपका करके घूमता फिरता रहता है उसे देखकर रहता है अब तुम्हें तर ठैरो अपन तुमको इस सेट से माल निकलने का नमूना दिखाता है नहीं नहीं बेटा मुझे जब बात से काम निकल सकता है तो हाथ चलाने से क्या फाइदा तुम देखो कि अन्दर जाग के देखा तो लपड़े कामाल आप उन दोड की उदर से इंस्पेक्टर बोला आपने ट्रक इसके अंदर सारा माल अपने कंजे में करता है तुम बिना टेक्स दिये पिच्चो के गेट से माल निगलता है यह तो बोलो सेट तुमारा किस्मत अच्छा था कि आपन उदर बैटा था नहीं तो आज तुम इदर नहीं जेल में बैटा होता तो इसका मतलब प्लीश ने हमारा ठक पकड़ लिया है तो क्या आपन क्या इतनी देर तक तुमको विक्चर का स्टोरी सुनाता है क्या जी क्या बजी हुआ अभी सेट सूरज ढूबने से सूरज निकलने तक आप उनके लिए रात होता है गड़ी तो एने की टाइम बता देते हैं लफला तो हुआ है से फिर भी आपन इंस्पेक्टर को मसका लगा के आत्पाव जोड़ करके पटा है से इड सादब कर सकते हैं तुमको जेल का हवा कैसे घाने देगा फिर क्या हुआे फिर डो तक तो बड़ी के अंदर गुछता है इंस्पेक्टर फिर पटा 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 के पटा के उसको बड़ेक फेकटा तब वह बोला पांच हजार, पांच हजार रुपया लगेगा नहीं तो तुम्हारा कंपनी का बैंड बच जाएगा अभी कैसे, वो अपना हावलदार इदर भीजेगा उसको पैसा दे देने का है लपला साथम करने का है इदर आओ वह देगा, इंस्पेक्टर का हावलदा है अभी उसको जाकर के रुपया चिटगा देने का है क्या नाम बोला तुमने? हीरा हाँ हीरा हाँ सिर्थ ये पांच हजार रुपय हैं तुम जाकर पुलीस को पटा दो क्या है क्या है अभी अप उनका दाखला नहीं हुआ है फोकट में अपना पुलीस की डैरी में आ जाए गरबर हो जाएगी कुछ नहीं होगा गरबर होगी तो हम जो तुमारे लिए बैठे हैं यहां लो क्या है सेड अब उनको तुमसे बहुत प्यार है इसलिए अब लपला करता है वरना दूसरा को होता ना तो आप उसके पर थुकता अरे सोरी से थोड़ा थुक गिरिया है हाहा हम तो क्या है हम तो क्या है वो वडिश्टों को आदमाता है बनाके हमको मिचाता है फिर बनाता है आदमी ढूपके बंद करो बंद करो यह फर्याद कि अच्पन से सुनता आरा हो कि भगवान है खुदा है का तुमारा भगवान तुमारा खुदा यह जूट है तुमारी किताबों में जो कुछ भी लिखाऊ सब जूट है सचा ये है तुम्हारे सामने इस दुनिया में कुछ लोगों ने हम जैसों को शत्रंज की मौरों की तरह नचा के रखा हुआ सचा ये है नहीं बेटा नहीं वो जो करता है वो ही जानता है अगर आज उसने तुमें ठोकर मारी है तो कल ऐसा मरहम देगा के फिर कोई ठोकर तुमें जख्म नहीं देगे आज अगर तुम उसे नहीं मानते हो कल जरूर मानोगे जरूर मानोगे ऐखुदा तुम अपने इस बंदे पर रहम कर रहम कर झाल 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 इन्हें रोटी, कपड़ा, रहने के लिए मकाम दे कर, लोग समझते हैं कि उन्होंने अपना फर्ज पुरा किया, लेकिन नहीं, इन्हें सिर्फ रोटी और कपड़ी की जुरूरत नहीं, ये भूके हैं प्यार के, महपत के, इनसे प्यार करो, आगे बढ़ दो, इन्हें कि इसी निसे लगाओ, इनके प्याओ, अरे इतना यहमाद है तो अपन को भी घले लगाओ, अपन का भी तुवारसरी का बाप होएंगा, कान वो तुम, लावारस, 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 चोड़ दो से, यहां आओ बेटे, जो कहना है यहां के कहो, कि यहां बोले कि अपन क्या बोलेगा अपन तो बस इतना बोलेगा कि बच्पन में किताब में पड़ा था कि एक डाकू रात के अंदेरे में लोगों को लूटता था और दिन के उजाले में उनी का माल उनको वापस कर देता था कि लोग उसकी जैजैकार करते थे उसके पांच होते थे अब उनकी समझ में नहीं आया कि वह डाकू था या देवता और एक बात बोलेगा यह मुंसिपल्टी जो शहर बसाता है यह शहर के कोने कोने में एक कच्रे का डबा रखता है शहर को साफ रखने के लिए वैसे यह वहलत बात दो धो ए युक्त बनाने वाले यह अफ्म至ैम पर ऐस का यजब आपको बनाने जक्रेशा का निख बनना वह पो फॉसना ढर्म सकता कहए तो निए यजदी से वाला है उटारिक stop आव को वहनाट समय फोलग आइसे लावारेसों को पैदा करके छोड़ दिया है बस सेट जी अपन को इतना ही बोलने का था है कुछ गलत बात बोल दिया हो तो माप करना है क्या अपन लावारेसे अपन के जो दिल में आओ बोल दिया अब ही अपन जाओ आपके पास कुछ खाने को होगा बड़ी भूक लगी अजी जुरूर एक पैकेट कुछे के खाने के विस्कित यहां खाएंगे या घर ले जाएंगे क्या कहां यह लीजी यह लो और चुटा रख लो बाप के पास अराम के पैसे बहुत है कि मुझे कुछ कहा दो कि अपना पाला इंसानों से कम कुट्वों से ज्यादा पड़ा है यह लीजे पैसे और चुटे भी आप अरे मेरे बिस्कित तो रही गए आज बीज बरस में पहली बार किसी ने सी चुपती बाते सुनाएं जिनकों सुनकर गुजरी हुए जिन्दीगी के तमाम बाकियात एक एक करके मेरी आँकों के सामने आगए जैसे जैसे कोई मेरे जिन्दीगी किताब मेरे सामने पढ़ रहा हूँ किसने सुनाई ये बाते कौन था वादमी था एक नाजवाद मैं उसकी बातों में इतना खो गया कि मैंने उसका नाम तक नहीं पूछा दुनिया भर की बाते सुनकर आप खो जाते हैं लेकिन मेरा बेता अद्वरी हो जाओ तो आपका खोना तो एक तरह हमारे तरस देखना भी घवारा नहीं करते हैं लगता में किसी गलत खर में आगया हूं मैं मैं तो महिंदर बाबु से मिलने आया था नहीं नहीं इससे ही तो महिंदर बाबु कही घर है आओ पेटी यही वो नौजवान के जिसके बारे में बात करा था तरह यह मेरे बैटे के जूदी के बराबर भी नहीं है कामडी मुझे खोलने से पहले अपना दिमाग इस्तिमाल कर लिया करो जरा आपने भी गुवट जी बाबु जी कैसे आना हुआ जी वाहिं महिंदर बाबु नी बुलाँ भाबु महिंदर मेरे बेटा है आपका बेटा है प्लाइव जी आपका यह जी नहीं आए प्लाइव उन्हों पुझे नौकरी के लिए बलाएं अच्छा है प्रस्लाय घीरा यह हुई नो कुछ बात महिंदर तुमने अपनी जिंदगी में पहला तही काम किया है एक तही आदमी को तही जगा पर लेकर आए थेंके बाबजी तुम बिल्कुल ठीक दिन और ठीक बद पर यहां आ सथा ने अपने के साथ कभी वफा ने किया पिर भी अपने बहुत कादर करता है पर ग्यारी चोट खाय लगता है जिद शाव की रोटी पैप किया रहूर दार क्या बात किया बात पर मुझे घ्षिर यादा गया कि शहरा में मेरे हाल पर रोया नहीं कोई आ पूठके रोया आपका इसमें घरामी तेल पर उदासी की धूर जमी हुई है उसे जटादो जिन्दगी रोशन हो जाएगी करनावा लोगज़ा फिर्चा रहने के लिए डॉक्टर साथ की डिस्पेंसरी का ऊपर वाला कमना करवा तो और कल से काम शुरुआ है, अच्छी तरह काम भी समझाद। सुनो जिगा, हमसे मिलते रहे हैं आप ही के अलाखे में हूँ, आप ही कि नाखरी कर रहा हूँ, मुलाकात तो होती रहेगी तो फिर कोई लड़की है आपकी मेजर में? काम चाहर होँ वर में भी सीज़ॉ स्वाज यॡ्यृ मैं है आपकी जने, आपकी जने कहलोगा है आई बाद आदे? मैं कल की पर वाद ने कर आगा आज क्या होने वाला हूँ, ऑफार ही वाल समझ में? आप ज़र पीछी आटि आप ज़रब एटिया पॉसे करना सब्सक्राइँ तो मेरे में थिक वक्तम ल इस बर्तन बाया है और बेंड जिम्णी और निंगे वक्तम ने चोरी बंदें के लिएद्सेक्स का ने आफिए हाँ ठीक है चिली बहोजी देर हो रही है इसकी राम कानी तो कोबी खतम दिन रहाईगी लो जो बहोजी पहुंच गया हम इसमें चंदर वारी में यह बहुत है यह लोगों का है रोता किसी चंदर वारी में और यह अपना लगड़ा कर अमना चिली जैते है करेंगे यहां पर आपका हुखन जलेगा यहां नहीं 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 पर आपका हुखन करेंगे मैं इसके भी टाट चाहेंगे आईए बाओ जी आईए यह हमारा है तो इस दूनिया में नहीं रहे है इन्हें देख रहे हैं तो इन्हें बड़े सख पेलेजर थे एक रोज राउंड पर निकले तो अपने पहों पर चलके थे लेकिन जब लोटे तो लोगों के कंदों मरते हैं आई वास अभिए इन्हें देखिए यह विजहरे बड़े अच्छी आद्मी थे इस ने किसी बात का बस एक रोज मज़्दूरों की किसी वात का बुरा मान गया है लग गई तशी फ्रेम में यह खाली फ्रेम कैसा है यह यह पिछली तफाप गलती से दो प्रेम गया थे तो आप आप आगे ने अब दिखाता हूं आपको यह हमारा आखरी तरीका इनका खुल के इस्तवाल के दिए आई बाद समझे है यह आज से आपके चारिज में है यह लिए वो जो बार जिसमें भी तुखा था मुगाना आप उसे ज़रा उपर किया अभी लोगी मुकरा साँ आपको नहीं मेरे सामने बुला है उपर लगता है इसकी शामत इसकी फोटो की जानी पड़ेगी इसका तो आते ही पत्ता कड़ गया वे जाना बहुत मागा जाएगा मैं जाता तो यह था कि इस मुगादम की तरक्की करके मैंनेजर बना और इसकी फोटोस खाली फ्रेम में लगा लेकिन जब इसने मचे कहा कि मेरे तीन बच्चे मेरे तरह यतीम हो जाएंगा कि अधर्णामें कि इसाभी समाल मुझे इसकी जरूवत नहीं इसे इसकी जेब में डाल देना और जब यह और शुच में आये तो इसे समझा देना कि मेरे काम करने का तरीथा कुछ और अधर्णामें कि आधर्णाम अधर्णाव का में लें अधर्णाव करने कि होगा पूल से मकमल से नाजूखाद ए गाड़ी साफ करने के लिए नहीं मेरा दिल सहलाने के लिए आजा अरे जैनेवन ये गोरे गोरे गालों पर नीला नीला साबन मुझे अच्छा नहीं लगता चल आज मैं तेरी धुलाई का चक्कर ख़तम करवा ही देता हूँ एक बात कहूं सौ साल पुरानी तुम्हारे ये गारी है जिंदगी में तुम कभी अंदर बैटे नहीं इंजिन निकाल कर तुमने बिस्तर के नीचे रख रखा है और अब इस बेचारी पर क्यों जुम धा रहे हो कितनी बार काया है कि कोई नौकर चाकर रख लो मां इंद्र सा जाएगा लाला मैं तरह अंदर जाओ जाओ तुम्हारा अपना घर है शुक्रिया मेरी शत्रंज मेरी बनी मनाई बाजी बिजार गी तुमने अरे लाला जगा देखके बाजी लगाया करो वरना मात खा जाओगे मैं पूछो तुम हो को लाला ये अपने नए मेनेजर दाव ह अच्छा अच्छा भाई मापका ना में बाती बिगल गए तो मैं जरा आँ इंकी खातिर वापि करो मैं तो यहां खोद आया हूं आपके बागी सब ठीकाने देख लिए तो बाभी जी नमस्ते इससे मेरे साथ देखते हो भाभी बोलना शुरू कर दे लिए इससे पहले भी किसी को भाभी का था नहीं डालें इससे तो मजाग करने के आदत है सुनो तुमने मुझे भाभी कहा मुझे बहुत अच्छा लगो आज से तुम मुझे हमेशा भाभी कहकर बुलाना अच्छा अच्छा भाभा तुम भाभी कहकर बुलाएगा अब जरा तुम अंदर चाओ मुझे कुछ काम बताना है जाओ तुम मुझे अंदर बाप जंगल मकान ऑफिस तो देख लिए अब काम क्या करना ये भी समझा दीजी नो इदर आओ काली टेगडी पर हमारी एक जगा है कुछ जोबर पटी वाले हो अगदा कर रका है पुल वां से अटाना है जुट्ने भी लोग वहां रहते हैं वाह घर करना है मैं वहां पर एक शांदार फाइफ स्टार होटल बनाना चाहता हूं अच्छा अच्छा उन गरीबों को उस होटल में रहने की जगा मिली तुम्हारा दिमाग खराब है फाइफ स्टार होटल में वो जोपड़ पट्टी वाले रहेंगी क्या नहीं मैं समझा कि जैसे आजकल सरकार कहती न गरीबी हटाओ जोपड़े तुरुआओ मकान बनवाओ और गरीबों को बसा शायद आप कर यह विचार को नहीं मेरे आप विचार नहीं मतलब आप गरीबी नहीं गरीबों को उटाना चाहिए हुम होटा देंगे हुम हमा पर एक खन्वान जी का मंदर भी है ऐदो ऑटो इनसानों के साथ-साथ-साथ आप महगवान को भी दर- मालिक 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 एक फेटी बात बता हूँ चमतकार हो गया है हीरा भाव ने बस्ती खाली करा दी वेरी गर्ट अब तुम यह कमरा खाली करो फॉड़ा जैनेमन तेक हमारी पसंद जो काम सारी जिंदगी में नहीं हो सका हीरा ने कर दिया मुझे तो यह आदमी सचमच का हीरा लगता है हाँ तुमने कुछ सुना? मुझ तुमारी जै कर रहे है मेर? महंदर बाबु की जैन महंदर बाबु की जैन परफुरदा मेरे घर के बाहर तुमारी जै ऐसा कौन सा काम कर दिया तुने मुझ अन्दर ही था सुबह से साथियो यह है वह वेली और यह है महंदर बाबु पकड़नों इनके पाँ महंदर बाबु की जैन कामोश यह क्या गड़वल है यह एरा गड़वल कोई गड़वल नहीं मालिक यह सब लोग तो आपका शुक्रिया दा करने आएं मेरा किस बाद का शुक्रिया अरे माले का आपने इन सब के जोपड़े तुलवा करके लाला की हवेली में रहने की जगा जुदी है उसी बात का आई हैं मेरी आवेली में जहां अरे वावा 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 वे घर किया तुम्हें महिंदर ने और गुस रहों मेरे घर ने अरे लाला तुम ढ़ाई लोगों की तो आबादी है एक तुम एक तुमारी बीवी एक आधे दिमाग वाली तुमारी बेटी एक शत्रंज चंद मोड़ सन्नाटा चाय रहता हो गए है यह सब लोग यहां करके रहेंगे न तो चाहल पाहल माची रहेगी है की नहीं चलो बाईय प्रद्धिया था जब इस अवेली को खाली करना होगा यहां भी बुर्द दर देंगे एक यहां किससे पूछ कर किससे पूछ कर तुमने बस्ति उजाड़ी इन घरीबों को बेघर कर दिया और जी वह क्या की जी आप तो खामकार नाट रहेंगे आज तो इन्हें आपको अपने सीने से लगा लेना चाहिए महिंदर बावो ने कितना बड़ा उपकार किया है इसका अंदाजा नहीं लगा सकते आप इन सब लोगों की कच्छी बस्ती को उजाड़कर इन्हों ने इनके लिए एक पक्की बस्ती बनाने का बादा किया है और तब तक के लिए इन तमाम लोगों को इस हवेली में रहने की अजाज़त दी है की नहीं महिंदर बावो महिंदर जी बावजी यह तुमने जिन्देगी में दूसरा अच्छा काम किया है हाँ बाईयों हाँ एक कमरे में चार-चार चार से जादा नहीं चाहिए भाई हाँ बस शाबाज इदर लग जा अगर यहां कई घड़ गया ना तो जिन्दगी भर जटके देता रहेगा जटके जटके मतल समझती हो ना चंदगली धन्यवाद नमस्ते नमस्ते चली कि अरे घीरा तू सेट जी इधर से गुदर रहा था जाने क्यों आपसे मिलने का जी चाहिए अब अंदर आओ आपने सारा बैंक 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 बैंस लुटा दिया ना चंदे में हमारे लिए कुछ अख़ोगे भी या नहीं क्यों खैरियत तुम्हें कौन से जुरुवत आन पड़े खैरियत मेरे बेटे महिंदर का जनम दिन आ रहा है मैं उसके लिए नई मस्यदिस खरीबना चाहते हू कामिनी तुम्हारे बेटे महिंदर की अब वह उमर नहीं कि उसे तोफे लेने या देने की जुरुवत पड़ेगी उसकी तो वह उमर है कि इत्ता बड़ा कहरबार समाले और अपनी महनत की कमाई से तुम्हारा दाम दरे मैं जब कभी भी आप से अपने लिए आपने बेटे महिंदर के लिए कुछ भी मांगती हो तो आप उल्टा जवाब नहीं दे रहा हूं मैं तो तुमको समझा रहा हूं कि तुम भी अपने बेटे को समझा जिंदगी का मकसद कामिनी सिर्फ एर कंडिशन गाडियों में घूमना नहीं कुछ और भी है आपके जिंदगी का मकसद क्या है लाग हो करोड़ों रुपए खरच करके लोगों की जूटी जय जय का हर ना माजी बाबजी ठीकी तो कह रहा है चुप रहो तुम बाहर के आद्मी हूं खबरदार जो हमारे बीच में बोलने की कोशिश की समझा जिंकारी फकीर लावारी यही आपके साम में आएंग अच्छा बाबजी में ज़ता हूं जी रहा हूं जी बाबजी रहा हूं मेरे लिए तुम्हारी आखों में आसू मेरे लिए मेरा अपना बेटा अच तक नहीं रोया मेरे लिए मैं कितना बदकिस्मत हूं काश काश तुम मेरे बेटे होते हैं मैं आए गामें आए डोक्टर अरे क्या बात है तुम दोनों की आँके शुरुख है डोक्टर मैंने रहा को रोज़त देखाना इसलिए तुम्हारी आँशू आशू बहाना कोई बुरी बात नहीं है तुम्हार साहब आशू आखों के लिए जितनी अच्छे होते हैं दिल के लिए उसने ब अगर मैंने शादी कर ली होती तो आज मैं भी अपनी अउलाद के लिए ऐसी रोता जैसे क्या आप रो रहे हैं अब जब बोलते हैं अब बताईए बाबुजी को मेरी वज़ा से कब आशू बाने पड़े यह नहीं कहता हूं कि तुम्हें अपने बाबुजी का ख्याल लग अब बाबुजी घर में सब नौकर चाकर मर गया है जो आपकी देखवाल नहीं कर सकते मेरे दोस्त लोग नीचे इंतिजार कर रहा है मैं शीकार पर जा रहा हूं कि दोक्टर यह दवा बहुत ज्यादा जूर रहे है यह लाई रख साब बाबुजी इस घर में जब तक आप ॐसले महां कीज़िये मेडम आप कंदा ने लहीं 對 बिसनेस जी कुटा ओंडर को अनौरतर योद्म नहीं कि वक्ता यानिकी ऐॉट्ज लिए अरिचे मेडम हमारे कस्टे मरस को एतराज हो सकता है अप्पर कंपे अंगी कुछई गंदा करते तो आप इस कुछ गंदा कर दे यहर वक्त मेरे साथ रहता उपता भैका खाता पीता सोता है समझें देखे मैडम आपके साथ क्या क्या करता है आम उससे कुछ मतलब नहीं हम आपके कुछ को इस वोटल के अंदर आने की जात नहीं दे सकते हैं कहीं उसने कुछ नुकसान कर दिया तो मैं इसके पैसे भर व neके आधम हम रेकार अंदर हमक्राइन ही तकाने का सुर्णार हुना कहा बॉड्र करूंदा सुर्फफट लिजीन वस्कम्र का बार तो करना मतिए हुडा मतुना को यह कुटों के लिए आप एक अलग टेबल क्यों नहीं रखते हैं जी नहीं मैं आपसे नहीं आपसे कुछ के रहे हैं कुछ बाइब तुपी. अमाना बboy मैं आहीं मैं. वी बाईबड़ा लगे हैं यहे दो बास्टी जिए, यहा. प्यूविए यूजश्या आटी ज़गे हैं? बाईब अली देसे हैं आपसे हैं झालोग झाली दबावाना तूबल। यह जुझ.. हम आ आप च्टुर जब हिए। हम चाल है फे डिशा है यह ते हम फे डिए आपके खुटे ने सारा होडल खराब कर दिया सब गराखों को परिशान कर डाला कितना नुक्सान हुआ नुक्सान ये लीचे मैं जाब सवाल पैसों को नहीं है इसे गराखों को कितनी परिशानी होती है होटल का नाम बतनाम होता है तो उसके लिए ये और लीजिए अब मस्ते क्यों नहीं अगर ये भी कम पड़े तो घर पे फोन करके चेक मंगवा लीजिए ओके झाल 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 दवाई और ये रहे पैसे ये तो तुम बाबुजी को देना ना बाबा ना इससे पहले कि पैसा हमें अपनों से दूर करें हमें पैसे को अपने आप से दूर कर देना चाहिए कैसे बाते करते हो भाया भाया बात ही कुछ ऐसी है आज सड़क पर चलते फिरती एक लड़की जैसी चीज से मुलाकात हुई थी लड़की जैसी चीज जी हां शकल सूरत से तो लड़की दिखती थी लेकिन मुझ खोलते ही काठने दोड़ती थी सर से पाँ तक दाथी दाथ बाप के पैसे के दाथ यू समझ लो कि चलती फिरती तीजोरी थी तीजोरी किसकी बात कर रहे हो वही लड़की जैसी चीज की बेरी लेकिन वहार साव वहार हमने भी वह करतव दिखाया क्यों असर देखना तू winning है अगले जनम में है जियां हँँ आज के बाद सारी जिंदगी वह लड़की भगवान से यही करंगी की है ऑगर बहुत अगले जनम में मुझ्वी किसी पैसे वाले बाप के घर पैदा मत किसी पैसे वाले बाप के घर पैदा मत करना आप आप क्या कशा थी अरे यह तो मेरी फ्रेंड है मोहीनी नहीं मधू लड़की जैसी चीज मेरे सारे जिसम पे दांथ है मेरे बाप के पैसे के दांथ कमाल कर रही है आपके दूद के दांथ तो अभी घर पैसे है तो दिखाओ अपने दांथ मेरे बाप तक मत जाना तुम कह थे पहले मेरे बाप तक मेरे बाप की सिसाइटी में इज़त है उन्होंने मुझे पढ़ाया है समाज में तुमीज से रहने की काबल बनाया है तुम्हारे बाप में तुम्हें क्या सिखाया है लड़कियों को छेड़ना उनकी ऊपर कीचर उचालना ऐसी हरकते तो वही किया करते जिनकी अपनी को इस पही होती इसके बाद एक लवज नहीं वर्ना बढ़ना क्या कर लोगे खाँ जाओगे माद दालोगे क्या कर लोगे जाने केसे तुम्हारे नहीं हूँ प्लीज ओमाई से चलो यहां से इस मधू वह पनाने वाले ने तो पत्थरों में जान डाल दी है अरे यह तो कुछ भी नहीं है डियर जरा अंदर चलकर देखो है ऐसा लगता है जैसे दिवारों से मुर्पियां बाहर निकलकर हम सबसे बाते करने लगेंगी चलो चलो कम मोहिनी हां तुम चलो मैं आती है ओके तुम लोग को चलो प्रूबर बजयर बजयर अब अधर करना मुझे फॉरां को चाहिए जिए मधू, क्या बात है, तुम रो क्यों रही हो? देखी न बबुजी, अज राखी का दिन है, हर भाई सबसे पहले अपने बेहन के पास जाकर राखी बनवाता है, बेहन को आशिरवात देता है, और एक मेरे भीया है, सुबा से दोपैर हो गई, अब तक नहीं आए मधू, तुम भी कमाल करती हो, तब तो वे रेगिस्तान में ठंडे पानी का चश्मा तलाश करती हो, बेटी, जिन लोगों के नजर में राखी की अमेद है, उनके लिए वो दुनिया की सबसे बड़ी दौलत से ज़्यादा है, लेकिन महिंदर जैसे लोगों के लिए राखी ब मैं इस घर का नोकर हूँ, तेरी आखे कभी बीगने नहीं दोगा, सच बोलते हो, सच बोलता हूँ, कसम खाता हूँ किस की कसम? किस की खाओ मेरा तो कोई है यह नहीं इस दुनिया में, मा, बाप, भाई, बेहन, जिसकी मैं कसम खा सकूँ यह, यह क्या करियो मादब, अपने भाई को राखे बंद रही हूँ नहीं मादब, मैं इस लाइक नहीं हूँ तुमने तो उस आत्मी को भाई बना लिया, जो कि फिलका हुआ एक ठुबराय हुआ इनसान है, जिसने अपनी जिंदिगे में कभी कोई रिष्टा देखा ही नहीं वो गंदा है मधू, बस ठोकर खाने के लाइक है नहीं, यह मेरे भाई है, अगर कोई मेरे भाई को ठोकर मारेगा, तो मैं उसके पेर काट दूगी, क्यूंकि मैं तुम्हारी बेहन हूँ ना पेटा, यूँ समझ लो, कल तक इस दुनिया में तुम्हारा कोई नहीं था, और आज तुम्हारी बेहन है, तुम्हारा बाप है सेट जी, जिन्देगी की आग ने चला चला कर, मेरे दिल को जखमों से भर दिया था, आज जब आपके प्यार ने उन जखमों पर मरहम लगाया तो, मेरा दिल भराया सेट जी, यकीन नहीं होता, कि ये सच है ये सपना, अगर ये सच है, तो फिर वो क्या था सेट जिसे मैं सेट जी नहीं, बाबुजी कहो भाया, बाबुजी, अरे कहा तुम, ले जल्दी से राकी बांदे, अरे अब, महिंदर, जी बाबुजी, ये धागे प्यार के है, किसी का इंतजार नहीं करते, जिसकी नसीब में थे, उसे मिल गए, बाबुजी, ये सब मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, हीरा, मैंने यहाथ तुम्हे काम करने के लिए बुलाया था, आकि रिष्टे चोड़ने के लिए, आएंदा इस गर में कदम मत रखना चाब तक कि तुम्हे बुलायाना चाहे, अम्देब? झाट, आएंदा चैट, आए सिरिए, आए ये अचिए आनना चाहे, आए अचाहे, अगया है, आए था, पायूद, आए आए दूर शाया था, बुलायाद के लिए अब में दूद, आए नजन, आएए अच्छ साहर, मुझे वाहे शिल्टे आए आए करने में कम से कम घंटा तो लगी जाएंगे आपका इतना चोटा है कि पांच मिनिट में तीन राउंड लग जाते हैं कि मैं यहीं बढ़ रहता हूं अच्छा ठीक है मैं सकते ना यह पर पर सुड़ो हुआ कि माफ कीजिए का मुझे ऐसा लगता है मैं आपसे पहले कहीं मिल चुका हूं आपको हरी मिर्चों का शॉप को नहीं है अरे आप तो खामखा नाराज हो गए अरे बापर है दुष्मन का घर अरे असनाट का थे है तो अंचलता हूं वा क्या दो तुम कहां से मैं बैडता हो और तुम कहरूं के रों में चलता हूं क्या बात है यह बैटने में तकलिप नहीं है तकलिप इस बात किया है कि रॉंग नंबर लग जाए जी इसलिए मैं चलता हूँ उन्होंने उल्टी सिधी बात है कि तुमने सिधी सिधी बात है कि खुलके बात करो यह गोल बात है क्या कर रहे हो पगिल साथ यही बात मुझे अभी पता चला है कि दुनिया गोल है इसलिए मैं चलता हूँ तुम उनको सब को समझा दिया इसलिए मैं चलता हूँ तुम ऐसे कैसे जा सकते हो फिर कैसे जा सकता हूँ मैं तुम ही ढून रही थी आव मेरे साथ बेटा ही राज तुपड़ी है क्या हूँ क्या हूँ आव ना तुम्हारी उस दिन की बातों ने मेरी जंदगी को जंजोड कर रख दिया एक बहुत बड़ा किस्सा जो शायद मेरी जंदगी का सबसे बड़ा वाक्या है मुझे याद इला दिया कौन सा वाक्या मैं चोटी सी थी मेरी नानी की घर एक लड़का काम क्या करता था बरतन माज़ा करता था बेजारा लेकन सारी जबाने हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, मराठी, गुजराती, पंजाबी पानी की तरह बोलिया करता था उसका बाप शराबी था और शराब पी कर उसका बाप उसे बहुत मारा करता था हाँ और उसकी तंखा भी छीन लिया करता था एक तन मासजी ने मुझे सवाल किया किराम को कित लेकिन यह सब यह सब तुम ही कैसे मालूम आप उस लड़के से मिलना चाहती है क्या तुम उसी जानते हो जब से पैदा हो मेरे पास ही रहा है कहा है वो ले चलो मुझे उसके पास लेकिन बहुत खरीब है एक जोंपने में रहता है मुझे उसकी परवा नहीं वह कहीं भी हो प्लीज लेचे लो मुझे उसके पास कि यहां तो अंधेरा ही अंधेरा है कुछ नसर नहीं आता मैंने का थाना वो बहुत गरीब है और गरीबों के जिन्दी में सुआ अंधेरे कर लिखाई कि है आई कि अचे वो अंधेरा है अंधेरा है राइब यूर कर दोने में सुआ पिर्णी के है कहा है वो? बदाता पिर्णा वो आजे लो आजेगे बंधेरा है कि यहीं है न मौँ यही है न मौँ यही तो वही किताब है लेकिन लेकिन बू कहा है जिस इंसान को तुमने किताब दी थी उस किताब को तो पहचन ले इंसान नहीं पेचन लेलो मेन आनी मासे कह कर दूसरी किताब भालूंगी तुमने कर दोड़िए लड़ी लड़िए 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 झाल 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 तुम से मतलब है जहां तुम चलोगे तु आरे साथ चलेंगे तुम रिष्टे की बात कर रही थी ना मैं जल्दी में था आज रिष्टा जोड़ी लेते हैं जबीने पत्माश सोड़ दे मिराथ भाईया भाईया को क्यो तक्लीफ रेती हो जानेमान हम तो रिष्टा जोड़ने की बार प्राओ प्यूद!!!! बचीन! Baptist!! बचीन! चयूँ, चयूँ! ह confirming भाइ है भाइत भाइत भाइ फ दो जो ख फट खिहा तूँगा भाइत डिल्ट अजद похож जब करियो झाहस भाइत ङभाइत वाइत वाया में पुल्च पुल्च अपिए करे रुम्सादे एस कुद्टय के पिल्ले को ताके बाहर फेक तो पुदर जाओ हराम जादे सीधी तरह वापस चलाजा वरना आरे मशीन में इतने टुपले कर दिये जाएंगे कि चील और कव्वे भी नहीं खापाएंगे पाल तुपती हो उसे मेरे हावाले कर दो वारना एक एक के टुकडे कर दोगा हाँ ड़ना कि उपके ख्रकी माप्यों में करेंगे अगे खकी डाथ आप जादो किछी दो मैं इस लग्कार घर में आद लिगा दूगा जहार निकालो और वन्यम आद में आद लिगा दूगा काम सखेंक जहार में काम सब्ड़क गद्युख तो इनके बच्चे भूके मर जाएगे राम से अगर कुमें पाइलर चाहिए तो मैंना के देता हूँ मैंना के देता हूँ हाँ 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 रोधी क्यों है पगली कर भाई विसंदा है हाँ पर्चा हाँ आशो पुष्ले हाँ हाँ अझनो हाँ हो हाँ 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 मेरे, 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 मेर झाल, झाल, झाल झाल, झाल, झाल झाल, झाल, झाल झाल, झाल, झाल झाल, झाल झाल, झाल झाल, झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल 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 झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल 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 कि मौनィ तुम यहां है शुक्ति है पहचानतो Лिया मुझे लग रहा था राम सिंग के लिए सारी दुनिया के सास अथ मुझे भी भूल कर होगी में तुम्हे कैसे भूल सकता ह। तुम्हे तो कोई एक बार देख़्ली नहीं भूल सकता है मैं तो तुम्हें हर वक्त देखता है पस पस इतने दिन उसे मिले क्यों नहीं राम सिंग की घड़ के बाद भी कोई दुनिया है या नहीं अधिकर मेरी दुनिया तो बस इस खर से शुरू होगी और यहीं खत्र हो जाएंगा और मेरा क्या होगा तुम्हारा वही होगा जो मेरा होगा और मेरा वही ओगा नहीं मैं नहीं समझी आखने समझागे समझ जाओ चलो कहां राम सिंग के घर के लिए शेयर से कुछ समान लागा मुझे बता मैं ले आती हूँ राम सिंग के घर की जिम्मधारी मेरी है वो मेरा फर्ज है और इनसान को अपना फर्ज खुद मिभाना चाहिए कि अधिक अधिया और में आपको कितने दिनों से कहां डूंता भी रहा हूं जोक्तर के घर में नहीं मिले और मिले तो इस फक्रकर के घर में मिले आई बात तमझे मेरी समझ में तो बात आ गई लेकिन लगता आपको बात समझानी पुद़ेगी मतलब यह कि आइंदा राम सिंग के बारे में कोई ऐसी बखवास की तो आपकी यह दूसरी आख़ी में फड़कवाना शुरू करवाज़ा पावजी मेरी सोड़िये अपनी विकर कीजिये एक भेट की बात पता हूं महिंदर बाबू बहुत नाराज है आपसे आप कितने दिनों से नौकरी बरनी आए और मुलाया अभी चलिए मेरे साथ एक भेट की बात मुझसे भी सुन लो अपने महिंदर बाबू से कहना कि मैंने उनकी नौकरी छोड़ दी और एक बात कहना उनसे कैना राम सिंह उसकी बैन की तरफ कभी बूले से भी आख उठा कर देखा तो मैं उससे बीच चुराएं पर ख़ड़ा करके जिन्दा जला देखा अब आख नमकराम हीरा का है अब रसी जल गई लेकिन बल नहीं गया तुमार की आलाद तु जिस हीरा के बल बूते पर अकड़ रहा है तो उसी का पता पूछ रहा हूं कहा है वह मैं नहीं बताओंगा और मैं पूछ के रहांगा मैं नहीं बताओंगा तो नहीं बताओंगा अब बोल जब तक मेरे शरीर में खोन का एक विकत्रा बाकिया है मैं नहीं बताओंगा तो तु लें बताओंगा इस रामजारे के जिस्ब से खून का एक इक कत्रा निकल दो है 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 या तिime मंद गुर्फ की डिग्री और बड़ा अब अगर मैं तेरी बात मान लूँ तो तुम मेरे भाई को छोड़ देगा है है कि युकुर तो बेरिभाद कार ऐ तो तो अब तो अधार तो अधार युद्यू दीन है युद्ये नए नए जोड़ी कर्के शोच अधे कर्केश अधार्दि नाव और आज वेमा शेंड़ जनो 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 पहुग Jewel ँट मडनिएड़ existed भम्सुट पहा हाद ढुगी ओ द द two इरक atala हा हुग इरको list आओ दो ओ द देवखे लगद हं consist मेंदर चल्नो को ले गया मेरी बेहन की इसलम कंचालो हिरा चौह हिरा हुआ यह दो हम लुड़ा आपका डही घुट है क्वाई टाह दुटा ऑन में जाख आपका कई लिए अगा टव तरीत चान जो जो कर चैनल टाहिं तरा टाहिं टेड मुसुंगे यह नहुती सकत catalog है ब्रॉम्सीं यह हुए प्र millise घराऊ चानो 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 क्लोभस फ्रही झाल लुषके से फिर से किलो दो बन अ clear कि मैं जूदा पड़ गया मेरे भाई अपना किया हुआ एक भी वादा पूरा ने कर सका कि मैं जाट आप यहां है वहां पुली सेशन में आपको बुलाया है आये आये तुम बिल्कुल फिक्र मत करो हां बिल्कुल परवां मत करो मैं आता हूँ पापजी किया बात है वेटा जी कुछ नहीं किससे बात करें तो फोन पर वो अब किल सबसे क्यों हो बाब जी वो राम सिंग को हार है ना उसका कतल हो गया है कैसी वो अपना मैनेजर रखी दा है ना उसका राम सिंग की बहन चन्नों के साथ कुछ था वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली थी लेकिन जब उसने हीरा को शादी करने के लिए कहा तो उसने इंकार कर दिया यह कि आपको यकीन नहीं होता ना क्यूंकि आपका बेटा आपका खुन है मेरे साथ चलिए मैं आपको दिखाता हूं इसकी असलित क्या है कमोश मतमीज अपना एज़ा मुझ पर ठोपकर खुद बचना चाते हो इंजर हीरा अब सच क्या है चूड क्या है यह हम अपने आखंगी प्रकश करेंगी मौसल करेंगे तो चुट बढ़ना लाला इनको जुटलादोगे पर बस्ती वालों को कैसे जुटलाओगे जिनके जामने दोनों को मारा और मकान को आग लगा है इसको पैसो के लालची कुटे साले तौलत में पिकने वाले वकील खुनी मैंने यह तेरा बाप महिंदर हचकरी से लगवा आप्नी सबान काभू में रख़। जिख देखिए ना बने से हब तक तो काभो में रखा काभू में रखा था तुम लोगों की जूटी शराफत में आकर ये तो ये शाना ही राभी शरीफ बनने चला था इये लुच्छा तो शरीफ बन गिया लेकिन तुम शरीफ कहलाने वाले लोग लुच्छे के लुच्छ ही रह गया चौब कर नहीं अर्ट कमीन होगा तुरा भाप टेख ते चलिदा ऐसे अ कि आ है सब्सक्राइब करने वाले के जिस दिन छूट करोंगा उस दिन से तुम्हारी जिंदगी एक एक दिन ऐसे चला होगा जैसे राम सिंग का ही घर चल रहा है किसम पैदा करने वाले के जाक्टर गोईल और कुमारी मोहीं की बियानों से अदालत इस नतीजे पर पहुँची है कि मिस्टर हीरा बिलकुल बेकसूर है अदालत इसे हीरा को बाहिज़त बरी करती है और पॉलीस को आदा करती है कि वो जल से जल असली मुझरमों को पकड़ने की कोशिश करे कि तुमतर बिलकुल थे झाल पोलन पर व्योड़ने की कि बाहिए है कि वोग्यों की वोग्यों की इसे पहांते हाँ है यहरी टरनथीट मैंने तुम्हें इसलिए दिया था यगर तुम्हें कारोबार पसंद लिया तो क्या हिए अब तुम वापस लटि पा हुद है कर दो कुछ लोग पसंद है और लोगों को ठीक करने में आप उनको कितना टाइम लगता है चुटकी वजा है आदमी साथ नहीं यह इतना आसान नहीं क्यों कि यह तुम्हारी बंबई नहीं मेरा इलाका है अपने अलाके में तो कुट्ता भी शेर हो जाता है महंदर बाबू और वैसे अपना पाला आज तक सिर्फ भॉकने वाले कुट्टों से पाथ कुछ कुट्ते ऐसे भी होते हैं जो सिर्फ काटते हैं भॉकते नहीं मेरा नाम हीरा है गले लग जाओ न तो हार बन जाता है कई हालक से नीशे उतर गया तो चीर के रखते हुगा कि उस हरामजादे ने मुझे चैलेंग दिया है और वो आएगा जरूर आने जाने का रास्ता सिर्फ यहीं है उसको खतम कर दो उसकी लाश के टूड़े टूड़े करके इन पहाड़ों में बिखेर दो नदीब बहादो मैं तुम्हें बाल कर दूगा लेकिन याद रहे तुम मेंसे को पचाना नहीं जाना चाहिए कामवालों को ऐसा लगना चाहिए कि जैसे वो खुद इस जगा को चोड़ दर बात का पाव जी के काना तक ये ख़बर नहीं पहुचते चाहिए नहीं पहुचते चाहिए बिल्गु बेभे कर रही है वर्ना मा तुम्हें जिंदा काड़ दूगा पदारा मनी काल चेतलू कानलू तीसी काखलो गदल बुड़ा पारिस्ता ना सावी रंगा अनुआ अन्ता दे मैं अधार पानकिया अपनी मंजीरे पावे बना दूआँगा ओ ठीका चीका चल दीगा प्राइब प्राइब अनुद्ट प्राइब प्राइब आप अमिधुरे बिद्ट ते लाएब तो चाल कि अंत वु क्याएब है आश्या यहिए अचला वर राव यह तो लुक्त कि पशानिने की लिए अर्फ तोलो पेड़ा, गाट्चु जोब पजरांग बने कित राप परो हूँ? पेड़ा वालेंच पेड़ा? यहे गुरू, मी काल्लु, चेतुल, कदुलु, तीसी, नर्की, कागुल, दपल करिस्तान चपनु गुरू देड़ा, यी वेजिटेरियन मनेशी, मार्सु गुरूंची माड़ला आड़तनना गुरू, निको एडली कावला? तामर गावना याच्छा छोबला भगा, मला खलास करना रोता याच्छा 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 दस्व प्राजी थोड़ा की कीता जाए मैने तो मासी करदे, पाजी बजरंग डली, ऐस डिजाइन नू वेखो तुसी हत पैर दितने तूरन वास्ते याच्छा याच्छा अपनी मंजी वेच्छा मैना खड़ी करदे, आजी मंजी याच्छा याच्छा येंड डै येनन तुन्डु तुन्डँ वेट्टी आतले तुखी पोला पाती अम्मा सर अधिकग मोेंदर सर उन्नके रंब कास्त तराइन सोना ल्या अम्मा, अमा सर इप्पो, नान उनके आजोर डबल कास्त तराइन सोना आज सर बोरुमा इननम कास्त वेडुमा बोरुमा माड़ा पायले कुंचा वरी ये बहाब करेजी पोतानो भेजो ना थी जात अधा आप जाजी उनालवानी वात करेच हाँ दादा यु वात वह भी भाइल प्यागत दादा वोशे जाँ इन आपके शेष कोर नाला अलाल वी जालाइन जालाइन दालाइन वात बाशनी एजा दालाइन पारेक्त बाशनीए जाओ याद याद बजले बजरंग भली यह वही लोग है जिन्होंने मुझे बुल्डोजर देकर बेजा तो बोले जोपड़े तो डालो भगवान को निकाल डालो फोले गरीब लोग तो फोकट में रहते ही हैं भगवान भी जमीन पर किराय नहीं देते हैं निकाल डालो लेकिन अपन को देख तूने अपन की जिंदगी में कितनी बार बुल्डोजर फिराय आपन कुछ नहीं बोला यादे उस दिन भी अपन बुल्डोजर इधर उधर फिराय तेरे को आच नहीं आने प्याँ है क्या करता तीजे फेक्ट जब दो बड़े आदमी बात कर रहे होते हैं तो बीच में नहीं अब यह देख एक और मॉडल अब हो और नामे इधर आवे चपकू आप मुझे आप मुझे आप मुझे मारेगे तो मेरी माँ बैद मर जाएगी तो मेरी माँ बैद तो मेरे दो कुमारी लड़कों को आप जोकाता रहता है आप मुझे के बुरे मालिक की संगत में बुरे काम ना करूं तो मावेर को खिलाओ कहां से तेख को जबकू मैं तेरे को एकी शर्ट पे छोड़ने वाला हूं आज के बाद आख जबकाना बंद बुरे काम इमांदारी चालू चालू आई बात समझ में आगई चलने करने का अच्छा में चलता हूं आपने गंगु गंपत को बूल गया क्या साइब लगता है पूराना स्टोरी भूल गया साइब अख्छा सुनाने को पड़ेगा याद है साइब तुमारे घर में वो तुमारे दोस्त का भेन था विज्द्या उसको बच्चा हुआ था ता हाहा गंगु तुम हो आविज आपके तुम पीछे वैटो हम तुमारा ड्राइवर है पुराने जगे प्यां गया है साइब ने कोई बात में काड़ी में चलाओ चलो बैठो था अच्छे उत्रों यहीं आपका घर है क्या से निचे उत्रों सब्सक्राइब करो पैसा बेजना बंद काई कुपिया साइब के लो पांसो रुपए हाँ पापसी चिकट कट्वाओ सीधा बंबाई चाओ तुमारा इदर नजर आए तो इसनी मुद्धत के लिए जेल भीजवांगा जिन्दा अंदर जाओकर मुर्दा भार निकलोगे ते तो इसका फैसला तो हम करेंगे ना अदालत में जो कुछ बोला सच बोला सच बोलना को पाप है क्या है तो नहीं लेकिन बूरी बात जरूर है मित्या करते हो बाई जा बे, डॉक्टर साब को जरा बजार के हवा खिला दे ताके औरों की तबेद भी ठीक हो जाए कुवर रन्वीर सेंग कौन हो तुम कैलस साब का जुना ड्राइवर गंगू गंगू तुम गंगू हो तुम अपनको पैचानता है मेम साब तुम हीरा के बापू हो ना वही जो बच्पन में उसके मेहनत की कमाई शराब में उड़ाय करते दे तुम हीरा मेरे कुछ छोड़कर भाग कर इदर किदर आ गया लेकिन हीरा तो कहता है कि उसका तो सब कुछ है उसको तो बहुत बड़े मैलों में होना चाहिए लेकिन सफ्ट्या नास हो इस हलकर तैलास नास तुम ही इससे बात करो वो मेरी पिता है आपनाए तुम जैसा अच्छा लड़की इसके घर में कैसा फैदा हुआ आचा अचा में शाप तुम उसका बेटी है तो मैं तेरे कुछ सब कुछ बताएंगा तुम मेरे बाप कितना बुरा है उस्में हीरा को कैसा आनात किया लेकिन मेम साब, दो दिन में कुछ खाया नहीं, पीया भी नहीं, फड़ा पैसा मिलेंगा तुम जितना का होगे मैं दूंगी, मुझे सब कुछ बता दो रवसाब रवसाब रवसाब, ये सब कैसे हो गया कुछ नहीं मेटे, एक आवाँ चुड़ी, आंधी आई ये कैसी आंधी थी, जो सिर्फ आपके आँ बरबादी फेला कर चली गई ओ, समझा, बच्पन से लेकर जवानी तक सुबह शाम, मेरा ऐसी ये आंधियों से पाला पड़ता रहा है वो लोग समझते हैं कि अद्दालत भी उनके पात की चागी रहे आप फिगर मत कीजी डोक्साब इस खेल के मैच खेलने की पच्चीस साल से प्रैक्टिस है मझे करबड़ी सेफ इन कपड़ों की है अब तो हुलिया और जबान पदल के हस्लियत पे उतरना पड़ेगा कि अब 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 इस दो बीटी अब जिन्दगी का हर मैंच अपन यही उनिफर्म पैन के खेला है यह तो बीच में थोरी देर के वासते इंटर्वल हो गया था अभी मैंच पिर से चलो आप यह लोड़ सब यह आपन का कफन है काला कफन अब मेहंदर बाबू के किलाब कोई गवाई नहीं देगा क्यों है क्यों है तुम लोग ने डॉक्टर के हाँ दठाए मैं तुम लोग की वह हालत करूंगा दुनिया का कोई भी डॉक्टर तुमारा इलाज नहीं है यह आपना मेरी करूंगा यह यह वर मेरी करूंगा यह वह दिए यह वह आपना ए भाभू करूंगा अब आप पुस्टेल परीदेवे चंचों पर हकूमत करने वाले कमीने बहाना तेरे गाउ में तेरी बस्ती में तेरे मकान के सामने कहा होकर हीरा तेरे को चैलिज करता है बाह निकल कि यह तुम्हें करता है कि अगर मां का दूद प्याएं तो मेरे सामने आप एक ही पट्के में सारा दूद निगाल दिया तो मेरा ना भी रहा नहीं साले इस साले बाप बेटे यह दोनम मिलकर दुनिया को लूट रहे है कि अब सालाचंदा देकर यतीम खाने बना कर लोगों पर भाग जमाता है और यह उसका बेटा कंबक्त गुन्दों और मौलियों के जोर से गरीमों पर जल्म करता है कि मैं पूछता हूं कि अदर तुम्हारे भगवान को कोई गाली दे को इसके मुँपर ठूके तो कि तुम चुप रहोगे आज उसी भगवान को एक गंदी नाली का कीड़ा एक एसान प्रमोश कुलम खुला कालियों दे रहा है अब हो पैसे वालों कि अभी बेटा बनाते हो कभी राकी बांकर भाई बनाते हो कि अब अपने मतलब के लिए कि वर्ना राकी का ये कच्चा दागा क्या चीज है अरा इसकी जगान लौहे की जंजीर में होती ना तो अभी तुम लग अपनी बैमानी की तल्वार से काट कि इसके टुक्ड़े टुक्ड़े कर देते हैं अब इस साला कोई बार नहीं निकलता है माप बेटे ने मिलकर चूलिया पर लिगया मेरा जबान को लगान दे वर्ना वर्ना क्या करोगे गोली मारोगे? हाँ मैं गोली मार दूंगा ही रहा ले, मार गोली दुनिया को इस घर की असलिएत का तो पता चले ये तो पता चले कि सिर्फ बेटा ही नहीं बलकि दान वीर, धर्म वीर, गरीबों का बारिस, वे सहारों का अन्दाता भगवान का अफ़तार कुमर रनबीर सिंग पंदूक उठाकर गोली चलाना भी जानता है मार गोली नहीं नहीं बाबुजी तेरी बाबुजी यह क्या कर रहे हैं अच्छा मौनी मैं इसे जिन्दा नहीं छोड़ूगा आप जिसे माने जा रहे हैं यह आपका अपना खून है यह आपका पीदा है मुझी कंगू ड्राइवर ने सब कुछ पता दिया है जाले बाबुजी परसेट अबरे क्या हो परसेट परस क्या जड़ गया क्या चलाना भूली परसेट जाता किदर है कसम से यह बंदू कहा जब उनके हाथ में होता ना कबका लंबा कर दिया होता है ठीक है सेट आज ही राज जाता है मगर याद रखना तुझे यहाँ जिन्दा नहीं छोड़ूगा सेट तेरी शराफत के जंडे एक एक उखाल के फेक दूगा सेट पाभूजी जिन्दगी ने उसे बहुत सताया है उसे अपना लीजी वो बहुत दुखी है वो इस बाप से ज़्यादा क्या दुखी होगा जही जानते हुए कि उसका बेटा दर्मदर की ठोकरे काता है उसके अपने घर नहीं लासकता अपनी सीने से नहीं लगा सकता उसे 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 एक बार बेटा कैके नहीं पकार सकता वही नहीं मैं तुख से भीक मांगता हूँ मेरे बेटी से कभी मत कहना है कि मैं उसका बाप हूँ वो मजबूर बाप वो समाज के डर्च से अपने खोन को अपना खोन में दे सकता है तुब से भीक मांगता हूँ मेरे बेटी से मत कहना मेरे बेटी से मत कहना मुझा मत कहना हूँ से कि मैं उसका बाद हुआ हुआ है हुआ हुआ है क्यों लोग मालूम नहीं मुझे ने मालूम नहीं लेकिन माहिंदर वाप वेड के बीचे करे देखेते है महिंदर जैरो कि मैं गदा रोग जाओ तुम्हें हमारे भगवान को गाली दी है उसके शैतान बेटे को भी गाली दी है उसकी असलियत जानना चाहते हो यह भगवास करता है कर दो कर दो करता है अभी जान बागी है जिन्दा है अभी मारो मारो इसको यही तस्तूर है सुलियांगा अमीरों को हाथ जोड़ो और गरीबों का सर भोड़ो मैं पूछता हूँ इसका कसूर क्या है यही ना के मुझ चैसे गरीब आज निके लिए इसने आवाद उठाई गरीबों के खूल दे अपनी जिन्दगी रंगीन करने वाले अमीरों के खिलाब बाद उठाई देग्या रहे हो उठाओ पत्थर और पुचल दो इसका सार्माल डालो चाहादो दूली पर दबादो इसकी आवाज को ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा अपनों का खून आपनों के काम नहीं आए अपनी को यह तुम्हारे साथ निल जाएगा किसी के साथ निल जाएगा यह लेरे साथ जाएगा मेरे साथ अब कैसे हो गटा सारी रात बेचैन थी तो सर्ट जी अब क्या है कभी मेरी जान लेना चाहते हैं कभी मेरी जान बजाने के लिए मेरे खून पर अपना खून बहाते हैं कल आपके हाथों में बंदुग थी आज आपकी आखों में आसो हैं वाकिर वाकिर यह रास क्या है उंसे क्या चाहते हैं आप सेची क्या चाहते हैं आप मुच्छे आप मय झाएकिक बिधि शेटा चीन ऑनेदध जे जोब इंदर च Вас रेरे 1500 अाटिजो快जी को में आटकीन देएकिक फोर मिबया अई मैं इसकी जान लेने की कैंप इसकी आपके जान ले लोगा आज मरें सब्धी चट्रक चुका है मैं इसे संदाने छोड़ोगा इसकी काल खेच लोगा मैं इस पाप की परचाई को मिता कर प्रकुगा आज पैसा ने का मनी जलील कुछ मैं ऑब करें कि इसे मारने से क्या होगा मार नहीं है तो इसके मन के अंदर जो बुरा आदमी चुपावा उसे मारी निकाल दीजिए उसे इसके दिल से शरीर पर खोड़े बरसाने से आत्मों को कोई फर्क नहीं परता भाबुची छोड़ दीजिए से इसकी तरफ से मैं आप से माफी मांग जाने दीजिए से दरसल भाबुची सच बात तो यह है कि मेरे कदम बड़े मन्हूस है मैं जहां भी गयाओ मैंने बरबादी पहलाई है मैंने जिसे भी अपना या तो गयर हो गया यह दुश्मन हो गया या थे इस दुनिया से ही चलागी इसलिए यह घर बरबाद नहों मैं मैं यह घर चोड़का चलाजाता है नहीं हिरा अब यहां से नहीं जाओ गया मां इंदर बाबु अपनी जिंदीगी के रास्त है अपनी तक्दील की कदर करो कि तुम्हें ऐसा बात मिला है अगर इनके चरणों की धूल तुम्हें मिल जाए तो तुम्हें अपने आपको खुश्क्समत समयना चाहिए जब तक बेटा अपने पापों के लिए अपने बाप से माफी नहीं मांगता उसे भगवान भी माफ नहीं करते बड़ा च्छा मौका है पकड़ ले पांट अगर ले ना कि इनसे माफी मांग इनसे माफी मांग सब ठीक हो जाएगा दोनों तुस्से बड़े हैं चल चल जल ौझे जल डहा देखर जल चल चल जल अबावजी मझे माफ करते जिए प्रवाज बीकर जलिक आई आ पर द्राट करते चिए जी बाबाजी जरह उपर आना जी बाबाजी तेरा ये धुन जो तुम अभी गुमिना रहे थी ये जी बाबाजी ये मेरे बच्पन के ख्याद है जब कभी भी में मौच में होता हूं तो विद्या देवी का यी गाना गुरूना दैता विद्या देवी वाव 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 गाने बजाने की बात मैं तो समझी थी कि अब इस हवेली में कभी गाना बजाना होगा ही नहीं क्यों नहीं होगा देखिए न बाबुजी आज मेरा जनम दिल है और पूरी हवेली पर उदास ही चाही हुई है इसलिए मैं भी खामोश अरे आज तेरा जनम दिन है बस बस फिर देखना तेरा ये भाई किस तरह खामोशी और उदासी की दिवार को तोड़ देता है हाज इसका जनम दिन किस तूम दाम से मनाता हम सिर जी देखेगा आप आज जिसकी बीवी गोरी रसाधी बरा नाम है जिसकी बीवी गोरी रसाधी बरा नाम है कि अरे दिवान सेंग पुलिस को फोन करके बुलाओ काई को पुलिस को तकलिव देता है साइब वो वीचारा लोग खापी कर आराम करता होएंगा ज्यान देव मेरे को भूक नहीं है मैं आई साज तुमारे को सालाम मारने को आयाता हूँ जाता हूँ जाता हूँ कि अरे तुकाई को मेरे कुछ छोड़ के गया था रे मेरे बेते यह बुड़ा मर गया था तेरे बिना कि यह क्या कर रहे हो तुम आया था तेरे को ढूनने को पर यह मिला सालाक का एलाश कि तुम क्यालाशनाट को कैसे जानते यह बाद में पूछ जाए परहले ही बताव मैं किसकी अलादा है किया मेरा बात को परहले किया तेरे माा के बारे में भी बताएंगा लेकिन गलास हूं कैया है तारू अंदर जाएंगा तुम सीधे से बता दो बापूल कौन है मेरा बाप बड़ा अदमी है तु सुनेंगा तू बहुत खुश होएगा अब तू देखेगा तू कूधी मारने लगेंगा हां तो बताओना कोन है वह तुम से पूछता मेरे बापक की नान के दुशे पर बता GU improving देहेंगा तो बहुत खोश हो कुंत देखेंगे थे यूदि आफम देह था तू मुझे से घ्री जंताए है ॉन्हा depends केशका बंब्र हो हुए तनी अधर मेरे डानाव 새का certific के लाज अगया तेरे को यतीम बनाने वाला भी यह तुम्हारा बाप का नम क्या है तो बहुत बहुत बारा अदमी है तुम देखेंगा खुश हो जाएंगा अलेकर इसका नाम क्या है तुम हां मैं वकील का मैं कभी-कभी इंसान अपने पाप का एक छोटा सा पौदा छोड़कर भाग जाता है लेकिन किसमत उस पौदी को एक पेड़ बनाकर उसके सामने खड़ा कर देदी जैसे मैं आज आज आपके सामने खड़ा हूं जरा देखिए वकील साब उस वक्त में छोटा था कमजोर था बेबस मासूम और आप जवान थे पाजाब पूरे हैं कमजोर हैं बेबस हैं और मैं जवान हूं इनसान को अपना हिसाब किताब इसी दुनिया में चुकाना पड़ता है वकील साब जिस बच्चे को आप लावारिस और खलंग समझकर फिगवा आए थी आज उसी लावारिस के साथ आपकी बेटी प्यार करती है क्या अब कोहानी आपके घर में वी दोराई जा सकती है वकील साब आपके घर मी एक लावारिस पैदा हो सकता है क्या आपके बार भी आप उसे भीकवा सकेंगे नहीं वकील सब्सक्राइब आप ऐसा नहीं कर सकेंगे क्योंकि इस मार्थ पक्पीर आपका मज़ा रही है युकिन नहीं आता ना तो अपने बेटी से पुछ लीजिए बेटी क्या सच है हाँ पता जी मैं हीरा से त्यार करती हूँ मुझे नफरत है इस तौलत से इस जोटी इज़त से आप ये समझ लीजिए कि आपकी बेटी पैदा होते ही मर गई थी या फिर हीरा के साथ आपने उसे भी फिकवा दिया था और फेंके हूँ को उठाया नहीं करते ये आप ही का बनाय हुआ अरसूल है चलो हीरा मौनी अपने घर वापस लो जागा क्या है तुम्हारे पिता से जो मुझे बदला लेना था वो मैंने ले लिया उनकी आखोंगे सामने तुम्हारा हाथ पकड़कर मैं तुम्हें ले आया और वो मजबूर खड़े देखते रहे बस मेरा बदला पुड़ा होगे जाओ कर जाओ मैं लोटकर जाने के लिए तुम्हारा हाथ पकड़कर घर के नहीं निकले हुआ जिंदकी भर साथ में भाने के लिए निकले हुआ है मैं मेरा साथ कोई निभा सकता मेरी तक्दीर मेरा साथ में निभा सकी तो तुम क्या निभाव की हम तो नोगों में से हैं जो इस दुनिया में सिर्फ शरीर लेकर पैदा हों है हमारी न तो तक्दीर लिखी जाती है श्रूज अ क्जल्व में जिर्फ ने वह उनकी तो एक बएप की में का बहुत बएबाप की तुम किसे जानती हुआ हूँ मैं जानती हूँ, और आज मजबूर होकर कह रहे हूँ तुम्हारे बाबुची को दिया हुआ वचन दोड रहे हूँ तुम कुबर रन्वीर सिंग के बेटे हुई रहा रन्वीर सिंग, मेरे, मेरे पिता वो हुआ वो जानते हैं कि मैं उनका पेटा हूँ हाँ, वो जानते हैं मगर मगर मजबूर है मजबूर है क्योंकि क्योंकि वो मुझे अपना बेटा नहीं कह सकते हैं दुनिया को क्या जवाब नहींगे लोग क्या कहेंगे कोवर रन्वीर सिंग दुनिया जिनकी शराफ़क की कस्मे खाती है उनकी एक नाचाइज एक नाचाइज आउलाद जिन्दा है अचाइज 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 और शायद शायद यह जागते हुए यह जागते हुए कि मैं इतने बरे बाद का पेटा हूँ तो यह सोचकर मेरा हाथ पकड़कर अपने बाद के खर से चले आए चेला इतनी गिरी हुई बात किया है तुमने आज तुमने अपने आपको मेरी नजरों से गिरादिया है कि तुम्हारी पूजा करती हुँ जिन्दगी में पहला मर्द देखा, जो अपनी इस्सत करवाना जाता है, यही सोचकर मैं घर से तुम्हारे साथ निकल पड़ी थी, लेकिन, लेकिन तुमने मुझे एक काली दी है हीरा, काली दी है, मैं तुम यही समझी थी, कि तुम इतने बड़े बाप के बेटे हो, यह सुनकर तुम खुश होगे, क्या करूँगा इस खुशी का, और क्या करूँगा ऐसे मजबूर बाप का बेटा बनकर जो अपनी अउलाद का उलाद नहीं कह सकता, इससे अच्छा तो मेरा वो बाप गंगू था, जो शराब के नशे मुझे बेटा तो कहता था, मैं भी अपना सीना ठोक कर कह सकता था, कि हाँ, यह मेरा बाप है, अगर यही बात है, तो मैं तुम्हारे प्यार की कास्म खाकर कहती हूँ, कि मैं इसका सिकर कभी भूल कर भी किसे से नहीं करूँगी कि तुम किसके बेटे हो, और तुम्हें भी कास्म है, कि तुम ये बात कभी अपने जबान पर नहीं लाओगे, मुझे माफ कर तुम्हारे जिन्दगी में मैंने इतने दोके खाए है कि अब अपनों और, वैरों को पहचानने में मैं खुद भूगा खाज़ता हूँ, चलो तुम्हें कोर सांके कर चूँगा, क्या? कहा था न, उच्छल पड़ोगी? बताओ, लड़का चाहिए या लड़की? ओ, पद्मा, यह लड़का लड़की बीच में क्यो लाती हो? जवानी याश करने के लिए होती है, मेरी ज़गा सच कह रही हूँ महिंदर, मैं तुम्हारे बच्ची की माँ बनने वाली हूँ ओ, ओ, पद्मा फिर वही गिसी बेटी बाते हैं, जिस लड़की को देखो, हर 30 से मेने शुरू हो जाती है, मैं तुम्हारे बच्ची की माँ बनने वाली हूँ यह, यह तुम कह रहे हो, मैं तुम्हारे बच्ची की माँ बनने वाली हूँ यह, यह तुम कह रहे हो, मैं तुम्हारे बच्ची की माँ बनने वाली हूँ तब फिकाता बने तो मेरे पास तर्चीब है जांद उज़रा पादमा मा बनने वाली है तो मुझके कहने लगा कोई बात नहीं है घर बात कर वालो जाओ लालकले की उची दीवारों बचर जाओ वाजा के नारे लगाओ कि तुम मेरे बच्चे की माँ बनने वाली हो और अगर फिर भी तुमको तसली ना मिले रेडियो सिंगर रेडियो स्केशन चले जाओ मेरी बदनामी के गीत जाकर गाओ आप चुपा हैं पूर सहाब ठान रखिये आप बेशिक खामोश रहें लेकिन मैं खामोश रहने वाला नहीं मैं अख़ी बेटी के लिए इसाफ चाहूंगा जाहे मुझे हीट का जवाब पत्थर देना पड़े मैं पीशे हटने वाला नहीं मैं इसाफ दे कर रहूंगा मैं अपनी वसेत बदल्ने आया कि महंद्र के नाम आप मैं कुछ नहीं करना चाहता हूंगे हैं। प्राणी बजीर देदरी होगी, इस हैलमारी में बाबुची इस कमरे में किसी को नहीं आने देते पित्या, पित्या कितिस्पिर यहां कम मतलब पित्या कुपर साथ से प्यार काती थी रहीर कुपर साथ कब पिटा है कूपर साथ quais पेजला अबेरे के अध्यार कालिौ न्यूं आख्विय अदेतीे ड़ागे prec consultat लिए मेरें दोस्त वकील साथ मेरी वसीयत्या तो अ यह बज बेस्यत्य चुरौय गरत के हराहां लात भी घूशत Bennettंत और वो भी आपसे उतनी नफरत करेगी को साथ जितनी मैं अपनी उलाद से खरता हूँ मैं मैं पुछाता हूँ आपसे बाओ जी आपके लिए बेटरी यही रूगा कि आप तो नहीं यहां से तफा हो जाओ जाओ यहां से निकलो अरे वी यह क्या कर रहा हूँ जरा से खलती के लिए बेटे को खर से निकाल रहा है मुझे ऐसी जली लाड़ नहीं चाहिए इस गर में अगर तुम्हे अपनी वालाद के साथ बहुत हमदर दिये तुम भी इन के साथ तफा हो जाओ जाओ यहां से अब जाओ हुआ हीरा सिर्फ तुम्हारी बाप की जाद का बाइस नहीं है बरके मेरी भी सारी जाद उची बाप की जाद वो कैसे उसकी माप की सारी जाद हीरा पे नाम खर भी थी मैं दो तुम्हारे साथ साथ मुझे भी फुटबात पर आना पड़ेगा अगर तुमने जरा सी भी देरगी याद रखो तुम्हें सिंदीगी बन फ्रीख मांगी पड़ेगी तुम्हारा भी को यहां होगा जो कल हीरा का था तुम्हें तो उसे नौका रखिया लेकिन वो तुम्हें नौका यही देएगा तुम्हारा भी दुष्णा ने को ले रागी मैं तो तुम्हारे बाप ने मुझे जलील करके दर्वादर कर दिया इन दोनों कांटों को हमेश्या के लिए दोने जन्दिकी से अलग करना होगा मैं तुमारे लिए इपने दर्वा ने है पाबजी कोई दीक कोमें तुमारे बाप जन्दिकी देख चुके है और तुम्हें से जन्दिकी शुन कर दिया है तुम किसी भी तरह कुमर साप को लेकर के चन्दर मारी कहुचो, मेरा, मेरा को मार डालेंगा? कुमर साप को चन्दर मारी में कुछ बदमाशों ने किये रखा, उनकी जांग जो खत्रा है, तुम जल्दी से महां पहुचो, मैं पुरिस को लेकर आता हूँ महिंदर बाबु के उन्डे उसे बुजी तरह पीट रहे हैं, कहां? चंदनवाडी में, जी का जुरू, आखिर बाद क्या है, कौन है ये अदरी? ये मरे हीरा रनबीर सिंग को जान से मारना चाहता है, तुमारे बापने पेजा है क्या? ये चंदनवाडी कहा है, चंदनवाडी? उस पहाडी के पीछे है, और इसका शोटकर इधर से है, समझा, वैसे समखसी हो, समख़की जा बाब जाब, वकील साब, सब दी कहला? फिकर मत कर, मैंने ऐसा महरा फिच किया है कि बाप और बेटा एक दूसरे को बचाने के लिए यहा आते होंगे बाब जी बाबदी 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 नीरह, बाबजी। बाबजी, नीरह, तुम ठीको। है मजी आप की कहें। मुझे सापने कहा की आपकी। ख़िश करपनता ना ता मुझे। हम आईकर दोपिशेट। यूपार्शेट। बाबबु, बाबबु! ये क्या क्या बापू, फिरी लिए तुम्हें अपना खोन बहा दिया आखे, लनर येससब क्या हो रहा ये ये खोन नहीं है बच्छा ये तो बारू है जो जिंदगी वर तेरे नाम पर पिया है बच्छा मैंने तेरे कुछ ताद में जाहेंगा वर दिएवाय स्ठक, आप .. जर एदच्छ से जाएंगा है ना बच्छा मैं तलête.. пошते जिका डेसे ხ हते Breath लेय बाबची लेनी शिए मत गईा, बस्ट ठून原因 को पकरकाले हीरा आप महेंदर को पकाने ना पाए आज इसे जिन्दा में छोड़ना तुमने मुझे घर से बेजब करके निकाला था आज मैं तुम्हें दुनिया से निकाल दूगा महेंदर बाबू के आपके सारे आदमों को आपके खिलाफ कर दिया है यह चाबे हीरा बाबूने मुझे दी यह उसल्मारी कि है इससे सारे हतियार है आगे बड़ो चुहे बड़ो लुक जाओ अब उनसे कहो कि अपने अपने हत्यार फैंक दे अब बनो हत्यार फैंक दो अब आपना समंचा मुझे दे दो और मेरा दवाहाना तुम ले लो वहीं रुख जाओ वर्ना ये धर्मामेटर मुझे डाल दूगा हुआँ, आप पोली स्टेशन पर आपके अवाल आपके हागा आपकेल, आपने भाद हागी आपकेल, अनले बीजिया आपकरो बागरो, बागरो आओ भाईयो आओ ये रहा तुम्हारा धर्मात्मा देख रो इसका असली रूप तुम्हा सहाब बहुत दिन हो गए और आपने बच्ची खबर तक नहीं ली मैं तो सोचता था कि मुझे बुलागर आप ये कहेंगे कि लड़की आपकी हो गई और लड़का मेरा हो गया सोचिये आपके भी जवान बेटी है अगर उसके साथ से सब कुछ होता तो आप क्या चुप रहते हैं आपकी खामोशी ने मुझे मजबूर कर दिया है गुवर सहाब आज या तो इनसाफ होगा या मामला साफ होगा ये खामोश है भाईयो बढ़ो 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 आ कर दो एड़ो आजाए तो आजाए इस सब ढ़ो आढ़ो आजाए आजाए इस वां पार आजाए प्रुण साफ दिया शोड़। के घएगाइ पुलार के वाइगा है तियो से घखाया है। हुआ हुआ है हुआ हुआ है लेव हो ली, लेचेा। अपने किये की सजा तो हर इनसान को बगतनी पड़ता है लेकिन अपना चुर्म कबूर कर लेने से, उसकी सजा चेलना अचान हो जाती है चल बाबुजी के सामने चल, अपना चुर्म कबूर कर चले इंसाफ तो मैं तुझ से मांगता हूँ लाला तुझ जैसे खुदगर्ज इनसानों ने मेरे बेटे की जिन्दगी बरबाद किये बोल, क्या सजाद हूं तुझे लाला बोल बोल तुझे लीजे, ले आया महिंदर को चल माफी मांग बाव जी, मुझे माफ कर दीजिए तु मेरे खून नही है मेरे खून नही है तो तो मेरे गुजरे हुए कल की व कालिक है जो आज जो आज मेरे चेहरे पे मली जा रही अपने पापों का प्राश्चित करने के लिए दिल में आता है तुझे ही खत्म कर emissions ताकि तरह साथ मेरे घिनोना माजी हमेशे के लिए खत्म हो जाए में आज तक तेरी हर जाइज नाजाइज जित पूरी की है और आज में तेरी आखरी खाहिश भी पूरी करूगा मुझे मारना चाहता है ना ले चला को नि पाउ जी मैं गुनेगार हूँ अपने बाते की कालिक को अपने हाथ से मिटा दीजिए कर दीजिए इस कलंड को आई यह आई इस पर किसा जल्दियों वकील साब को तो पगड़ लिया भाग रहा है तो दूसरे बाड़ी उदर जीप में है और तीसरे हमारे यह चोटे सरकार चलिये मिस्टर महंदर बाबजी इने रोकिए जैबा अगर यह मेरे महंदर को ले गए तो मेरा क्या होगा बाबजी कर मद तुरो तेरे बच्चे को मैं अपना नाम लेगा, अपना बनाएगा तेरे को हीरा, यह तुम क्या कह रहे हो हाँ मुहीनी, तुम्हारे पास दुनिया का सब कुछ है मुझे भूलकर तुम अपनी जिन्दीगी गुजार सकती हूँ, लेकिन इस कहानी का अंजाम क्या होगा मुझे मालूब क्यादे हुआ पासिए बदाब कैना मैं रावोची अब का व्मीं हाँ days तुम अकर वह समझ यह बाभूजी समझ गया जाता है भूच यह कहा जाओ जिदर भी चला जाएगा बाभूजी पनीदर में रहेगा आप आप समझना एक नौकर था आपके पास नौकरी कीया चला खरपूची चला क्या हीरा रुपजाओ हीरा भग्वान की देख जाओ मत जाओ हीरा मत जाओ हीरा मैं भी आदी हूँ हीरा रुपजाओ कभ है मेरी कसम मक जाओ हीरा वेख देख मैं किपना वश्माथ बाम कुक्कर बाध को हीरा रुक जा़ लावारिस तू नहीं लावारिस तो मैं हूँ रुख जा मेरे बेटे पेरी जिन्दीगी का कोई भरुसा नहीं बेटे बाप की चिता को बना बेटा ही आग लगाता है मेरा यह हक मुझसे मत चीन मेरे बेटे वापस आजा मेरे बेटे मापूचे झाल रखरा है मेरे बेटे बेटे दिन्दीट को २एय हैया हमेरे तो, । झाल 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 भा जाका मेरे बेटे झाल टा selbst है जोत् सवतरॉचे कऺवन झाल झाल